वृंदावन धाम के कथाव्यास पंडित अशोक देवाचार्य महाराज ने प्रवचन में कहा कि श्रीमद् भगवत कथा मोक्षदायिनी है। कथा का श्रवण करने से मनुष्य का जीवन भवसागर को पार हो जाता है। वृंदावन धाम के कथाव्यास पंडित अशोक देवाचार्य महाराज ने प्रवचन में कहा कि श्रीमद् भागवत कथा मोक्षदायिनी है। कथा का श्रवण करने से मनुष्य का जीवन भवसागर को पार हो जाता है। जिस तरह से भगवान के बिना भक्त का कोई अस्तित्व नहीं होता है, उसी तरह भक्त के बिना भी भगवान अधूरे होते हैं। इसीलिए भक्तों को चाहिए कि वे सच्चे मन से भगवान के चरणों में जाए। भागवत परिवार द्वारा पंडिताचार्य राजेंद्र पांडे के मार्गदर्शन में संगीतमय श्रीमद् भागवत कथा सप्ताह ज्ञान यज्ञ का आयोजन पुरुषोत्तम मास में भागवत आचार्य पंडित अशोक देवाचार्य महाराज के सानिध्य में किया गया। विजया जायसवाल, रश्मि सिंह, सागर भोयर, लखन प्रजापति, छत्रपति शर्मा, रमाकांत दुबे, कमल गुप्ता व भागवत परिवार ने कथा को सफल बनाने के लिए योगदान दिया। कथा समापन पर 101 कन्या भोज कराया गया। साथ ही में भव्य महाप्रसाद का भी आयोजन किया गया था। BCN News के लिए अभिषेक पानसी।